कि विखन नोगे कि घप देदेए थोड़ा जगह बना दिए स्टेज पर वरिशनेता कॉंग्रेस पार्टी के वरिशनेता विपक्षिदल के वरिशनेता हमारे प्यारे कार्यकरता भाईयों और बेहनों प्रेस के हमारे मित्रों आप सब का यहाँ बहुत बहुत स्वागत आप आज यहाँ बर्फ में खड़े है मगर आप में इससे किसी को सर्दी नहीं लग रही है आप बारिश में खड़े हुए कोई भीगा नहीं गर्मी में आपको गर्मी नहीं लगी सर्दी में आपको सर्दी नहीं लग रही है क्योंकि देश की शक्ति आपके साथ है प्रियांका की बात मैं सुन रहा था प्रियांका ने कहा मेरे मेसेज के बारे में प्रियांका ने कहा नॉर्मली होता नहीं है मगर मेरे आँख में आसु आए क्योंकि मैं कन्या कुबारी से चला शुरुआत की और पूरे देश में हम पैदल चले मैं सच बताओं आपको अजीव लगेगा मगर मैं बहुत सालों के लिए हर रोज आठ दस किलोमेटर दोड़ता हूं तो मैंने सोचा था देश कन्या कुमारी से कश्मीर चलने में इतनी मुश्किल नहीं होगी मेरे दिल में था कि असान होगा फिजिकली मेरे लिए यह मुश्किल काम मैंने सोचा था मुश्किल काम नहीं होगा शायद मैं काफी वर्जिश करता हूं थोड़ा सा हंकार आ गया जैसे आ जाता है मगर फिर बात बदल गई जब मैं छोटा था फुटबॉल केलता था और कॉलिज में जब मैं फुटबॉल केल रहा था एक बार मुझे बहुत जोरों से घुटने में इंजरी इंजरी हुई थी मैं उसको भूल गया था घुटने में दड़ नहीं होता था भूल गया था उसको दर्द गायब हो गया था मगर कन्या के बारी से पाँच साथ दिन बार घुटने में प्रॉब्लम आई और जबर्दस प्रॉब्लम आई पूरा अहंकार उतर गया और मैं सोचने लगा क्या मैं ये जो तीन हजार पांच सो किलोमेटर हैं क्या मैं इनको चल पाऊंगा या नहीं तो जो मैंने सोचा था असान काम होगा वो काफी मुश्किल हो गया मगर फिर मैंने किसी ना किसी तरीके से ये काम पूरा कर दिया बहुत कुछ सीखने को मिला बहुत कुछ सीखने को मिला मैं आपको बोलू तो दर्द सेहना पड़ा काफी मगर सेह लिया रास्ते में एक दिन मुझे दर्द हो रहा था काफी दर्द हो रहा था और मैं सोच रहा था अब 6-7 घंटे और चलने है और उस दिन मुझे लग रहा था कि आज मुश्किल है और एक छोटी सी बच्ची आई दोड़ती हुए आई मेरे पास और मुझे कहती है कि मैंने तुम्हारे लिए कुछ लिखा है मगर तुम अभी मत पढ़ो इसको बाद में पढ़ना और फिर वो मुझे गले लगके भाग गई फिर मैंने सोचा अब पढ़ता हूँ क्या लिखा है तो उसने लिखा था कि मुझे दिखरा है कि आपके घुटने में दर्द है क्योंकि आप जब उस पेर पे वजन डालते हो तो आपके चेहरे पे दिखता है कि दर्द है मगर मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मैं आपके साथ कन्या कुमारी नहीं चल सकती हूँ क्योंकि मेरे माता पिता नहीं चलने दे रहे हैं कि मगर मैं दिल में आपके साथ आपके साइड में चल रही हूँ क्योंकि मैं जानती हूँ कि आप अपने ले नहीं चल रहे हो आप मेरे ले चल रहे हो और आप मेरे भविश्य के ले चल रहे हो और उसी सेकंड मैं पता नहीं अजीब सी बात है उसी सेकंड मेरा दर्द उस दिन के लिए गायब हो गया दूसरी बात मैं चल रहा था मैं चल रहा था और उस समय उसी समय वहाँ पे थोड़ी सर्दी बढ़ रही थी सुबह का समय था और चार बच्चे आए पता नहीं कहना चाहिए या नहीं तो कह देखा हूं चोटे से बच्चे थे विकारी थे भीक मांगते थे और मेरे पास आए कपड़े नहीं थे मैंने देखा शायद मज़ूरी भी करते थे तो थोड़ी मती थी उन पे खेर मैं ये चीज़े देखता नहीं हूं तो मैं उनके साथ जले लगा गुटनों पे गया ऐसे उनको पकड़ा मैंने क्योंकि मैं उनकी लेवल पे रहना चाहता था और फिर नहीं सुनिये मैं ये बात कहना नहीं चाह रहा था मगर कह दूंगा तो उनको ठन लग रही थी वो काप रहे थे शायद उनको खाना नहीं मिला था छोटे बच्चे मजदूरी कर रहे थे तो मैंने सोचा कि अब अगर ये स्वेटर नहीं पहनते हैं अगर ये जैकेट नहीं पहन रहे हैं तो मुझे भी नहीं पहनना चाहिए मगर मैं मैं जिचका क्यों आपको बताना चाहता हूँ मैं जिचका क्यों आपको बताना चाहता हूँ जब मैंने ये खतम किया मैं चल रहा था तो हमारे साथ एक व्यक्ती थे उन्होंने मुझे मेरे कान में बोला राहुल जी ये बच्चे गंदे हैं कि इनके इनके पास आपको ऐसे जाना नहीं चाहिए तो मैंने उनसे कहा कि वो आपसे और मुझसे दोनों से साफ है तो देश में कभी-कभी ये विचारधरा दिखाई दे जाती है दूसरी बात आपको बता देता हूँ शाइद लोगों को अच्छी ना लगे जब मैं चल रहा था आपने देखा होगा कि बहुत सारी महिलाएं रो रही थी आपने देखा आपको मालूम है क्यों रो रही थी नहीं उसमें से बहुत सारी महिलाएं एमोशनल थी मुझसे मिल कर रो रही थी मगर उसमें बहुत सारी ऐसी भी महिलाएं थी जिन्होंने मुझे बोला कि उनके साथ बलतकार हुआ है उनको किसी ने मॉलेस्ट किया है उनके किसी रिष्टेदार ने उनको मॉलेस्ट किया है और जब मैं उनसे बोलता था बेहन मैं पुलीस को बताओं तो वो मुझे कहती थी राहुल जी पुलीस को मत बताईए हम चाहतें कि आपको ये बात मालम हो मगर पुलीस को मत बताईए हमारा और भी नुक्सान हो जाएगा तो यह हमारी देश की सचाई है ऐसी बहुत सारी और में कहानियां आपको बता सकता हूँ तो फिर मैं कश्मीर के ओर आ रहा था और मैं सोच रहा था कि इसी रास्ते पे मैं नीचे से उपर जा रहा हूँ मैं सोच रहा था कि इसी रास्ते से सालों पहले मेरे रिष्टेदार नीचे से उपर आए सुरी उपर से नीचे आए कश्मीर से अलाबाद गंगा की ओर गए और मुझे ऐसे लग रहा था ऐसा लग रहा था कि मैं वापस अपने घर जा रहा हूँ घर मेरे लिए जबसे मैं चोटा था मैं सरकारी घरों में रहा हूँ मेरा अपना घर नहीं है तो मेरे लिए मेरे लिए घर जिसको जो स्ट्रक्चर होता है उसको मैंने कभी घर नहीं माना वो मेरे लिए मैं कहीं भी रह लूँ वो एक इमारत होती है वो घर नहीं होता है घर मेरे लिए एक सोच है एक जीने का तरीका है एक सोचने का तरीका है और यहाँ पे जिस चीज़ को आप कश्मीरियत कहते हो उसको मैं अपना घर मनता हूँ अब यह कश्मीरियत अब यह कश्मीरियत है क्या यह जो शिव जी की सोच है एक तरफ और थोड़ी सी गहराई में जाएंगे तो उसको शुन्यता कहा जा सकता है अपने आप पर अपने अहंकार पर अपने विचारों पर आकरमन करना और दूसरी तरफ इसलाम में जिसको शुन्यता यहां कहा जाता है वहां फना कहा जाता है सोच वही है इसलाम में फना का मतलब अपने उपर आकरमन अपनी सोच पर आकरमन जो हम अपना किला बना देते हैं कि मैं यह हूँ मेरे पास यह है मेरे पास यह ग्यान है मेरे पास यह घर है उसी किले पर आकरमन करना वही है शुन्यता वही है फना और इस धरती पे यह दो जो विचार धराएं हैं इनका एक बहुत गहरा रिष्टा है और ये सालों से रिष्टा है जिसको हम कश्मीरियत कहते हैं यही सोच बाकी स्टेट्स में भी है गांदी जी वैशनव जन्तों की बात करते थे जिसको हम यहां शुन्यता फना कहते हैं उसको गुजरात में वैशनो जन्तों कहा जाता है असाम में शंकर देव जी ने भी यही बात कही करनाटक से हमारे यहां जो लोग आए हैं वहां बसवा जी ने यह बात कही केरल में नरायन गुरू ने यह बात की महराष्टा ने जोती भाय फूले निजी ने ये बात की और यहाँ इसको हम कश्मीरियत कहते हैं लोगों को जोड़दा और दूसरों पर आकरमन नहीं करना अपने आप पर आकरमन करना अपनी कमी देखना मैंने आपको कहा कि मेरा परिवार कश्मीर से गंगा किया और गया था अलाबाद संगम के बिलकुल किनारे वहाँ पास में हमारा घर है तो जब यहां से वो वहाँ गए उन्होंने कश्मीरियत की जो सोच थी उसको गंगा में डाला था गंगा में ले गए उस सोच को और उत्तर प्रदेश में उस सोच को फैलाया था जिसको उत्तर प्रदेश में गंगा जमुना तेजीव कहा जाता है तो उन्हों ने मेरे परिवार ने छोटा सा काम कोई बड़ा काम नहीं किया जो आपने उनको सिखाया जो जम्मू कश्मीर के लोगों ने उनको सिखाया लदाक के लोगों ने सिखाया क्योंकि उसमें बहुत धर्म भी है उनके पास भी वोही सोच शुनियता की सोच उधर भी है वो उसको ले गए और उस स्विचारधारा को सोच को गंगा में उन्होंने रखा तो मैं यह सोच रहा था जब यहां आ रहा था पैदल चल रहा था और मुझे सिक्यूरिटी वालों ने कहा सिक्यूरिटी वालों ने कहा था की देखिए आप पुरे हिंदुस्तान में चल सकते हो जमू में भी चल सकते हो मगर आखरी जो चार दिन है कश्मीर में आपको गाड़ी से जाना चाहिए बेनु गोपाल जी ने मुझे कहा पहले और जो और्गनाइज कर रहे थे उन्होंने कहा तीन-चार दिन पहले अड्मिनिस्ट्रेशन ने कहा कि देखिए शाय डराने के लिए कि देखिए अगर आप पैदल चलेंगे तो आपके उपर ग्रिनेट फेका जाएगा तो मैंने सोचा मैंने सोचा कि ऐसे करते है मैं अपने घर वापिस जा रहा हूँ चार दिन पैदल चलूँगा अपने घर के जो लोग हैं उनके बीच में चलूँगा और मैंने सोचा कि जो मुझसे नफरत करते हैं उनको क्यों ना मैं एक मौका दूँ कि मेरी सफीद शर्ट का रंग बदल दें लाल कर दें क्योंकि मैं मेरे परिवार ने मुझे सिखाया है गांधी जी ने मुझे सिखाया है कि अगर जीना है तो डरे बिना जीना है नहीं तो जीना नहीं है तो मैंने मौका दिया मैंने का मैं चार दिन चलूँगा बदल दो टी-शर्ट का रंग लाल कर दो देखी जाएगी मगर जो मैंने सोचा था वो ही हुआ जमू कश्मीर के लोगों ने मुझे हैंडिनेड नहीं दिया अपने दिल खोल कर प्यार दिया गले लगे और मुझे मुझे बहुत खुशी हुई कि उन्होंने उन सब ने मुझे अपना माना और प्यार से बच्चों ने बुज़ूर्गों ने आसूँओं से मेरा यहां स्वागत किया मैं अब जमु कश्मीर के लोगों से और जो यहां हमारे सेना के लोग काम करते हैं सी आर पी एफ के लोग काम करते हैं उनको मैं कुछ कहना चाहता हूं सब को जमु कश्मीर के युवाओं को बच्चों को माताओं को सब को सी आर पी एफ के बी एस एफ के आर्मी के जवानों को उनके परिवारों को उनके बच्चों को मैं कहना चाहता हूँ देखिए मैं हिंसा को समझता हूँ मैंने हिंसा सही है देखी है जो हिंसा नहीं सहता है जिसने हिंसा नहीं देखी है उसे ये बात समझनी आएगी जैसे मोदी जी है अमिट्शाजी है आरेसेस के लोग हैं उन्होंने हिंसा नहीं देखिए डरते हैं नहीं डरते हैं देखिए डरते हैं यहाँ पे हम चार दिन पहदल चले मैं आपको गैरंटी दे के कह सकता हूँ कि बीजेपी का कोई नेता कोई नेता ऐसे नहीं चल सकता है और आप और इसलिए नहीं क्योंकि जम्मू कश्मीर के लोग इसलिए नहीं क्योंकि जम्मू कश्मीर के लोग उनको चलने नहीं देंगे इसलिए क्योंकि वो डरते हैं खेर मैं मैं अपने जमु कश्मीर के लोगों को, युवाओं को, बुज़ूर्गों को और आर्मी के लोगों को, CRPF, BASF लोगों को थोड़ा सा बताना चाहता हूँ देखिए मैं जब 14 साल का था स्कूल में था सुबह जोग्रिफी की क्लास में था, मैं पढ़ रहा था सामने बैठा था और मेरी एक टीचर आई अंदर आई और उसने का राहूल तुम्हें प्रिंसिपल बुला रहा है मैं बदमाश था बहुत बदमाश था जब छोटा था बहन से पूछ सकते हो क्या क्या करता था मैं अभी भी करता हूँ मैंने सोचा प्रिंसिपल बुला रहा है मैंने कुछ गलती की होगी अब मार पटेगी वहाँ पे केनिंग होती थी मैंने सोचा था केनिंग होगी मेरी मगर जब मैं चल रहा था जो जिस टीचर ने मुझे बुलाया उसको देख कर मुझे कुछ अजीब सा लगा और जब मैं प्रिंसिपल के ओफिस पहुँचा तो प्रिंसिपल थे प्रिंसिपल ने कहा राहूल तुमारे घर से फोन कॉल है और जब मैंने उसके शब्द सुने मुझे पता लगया कुछ गलत हो गया है मेरे पैर कहां पे और मैंने जैसे फोन अपने कान पे लगाया तो मेरे मां के साथ एक औरत काम करती है वो चिला रही थी रहूल दादी को गोली मार दी दादी को गोली मार दी 14 साल का था देखिये यह जो मैं कह रहा हूँ यह जो मैं कह रहा हूँ यह जो मैं अभी कह रहा हूँ यह बात प्रधान मंत्री को नहीं समझाएगी यह बात अमिट शाजी को नहीं समझाएगी यह बात डोवल जी को भी नहीं समझाएगी मगर यह बात कश्मीर के लोगों को समझाएगी यह बात crpf के लोगों को समझ आएगी ये बात army के लोगों को समझ आएगी, उनके परिवान ों को समझ आएगी तो मेरे, उन्होंने मुझे कहा, नाम hongmu है उसका, उसने कहा दाधी को गोली लग गई दाधी को गोली लग गई और फिर, मुझे गाड़ी मैं वापिस ले गए प्रियंका को मैंने स्कूल से उठाया, मैं वापिस गए और फिर मैंने वो जगा देखी जहां मेरी दादी का खून था पापा है, मा है, मा बिलकुल हिल गई थी, बोल नहीं पा रही थी फिर क्या हुआ, तो जब जो हम लोग हैं, जिन्नों ने हिंसा देखी है, ये जो है ना, ये इसको हम बिलकुल दूसरी तरीके से देखते हैं, ये आप सब के लिए टेलेफोन है, ये हमारे लिए सिर्फ टेलेफोन नहीं है, उसके बाद, छे साथ साल बाद, मैं अमेरिका में था, और फिर से टेलेफोन आया, 21 में टेलेफोन आया, जैसे बहुत सारे, जैसे जो पुलवामा में हमारे सेनिक मरे थे, उनके घर टेलेफोन आया होगा, हजारों कश्मीरी लोगों की घर टेलेफोन आया होगा, सेना के परिवारों को टेलेफोन आया होगा, वैसा है टेलेफोन आया, पिता के एक दोस्त थे, उन्होंने मुझे फोन किया और कहा, राहूल बुरी ख़बर है, मैंने उनसे कहा, मैं जानता हूँ, पापा मर गए, कहते हैं हाँ, मैंने कहा, धन्यवाद, फोन रख दिया, तो मेरा कहना है, मेरा कहना है, जो हिंसा करवाता है, जैसे मोदी जी हैं, अमिच्छा जी हैं, अजीट ओवल जी हैं, आर एसेस के लोग हैं, वो इस बात को समझ नहीं सकते हैं, हम समझ सकते हैं, पुल्वामा के जो सैनिक थे, उनके बच्चों के दिल में क्या हुआ, मैं जानता हूँ, मेरे दिल में वो ही हुआ है, जो यहाँ पर कश्मीर में लोग मरते हैं, उनके दिल में क्या होता है, जो फोन कॉल आता है, क्या लगता है, वो मैं समझता हूँ, मेरी बेहन समझती है, तो कल किसी जर्नलिस्ट ने मुझसे पूछा, यात्रा का क्या लक्ष है, कहा कि यात्रा क्या अचीव करना चाहती है, जम्मू कश्मीर में क्या अचीव करना चाहती है, मैं उस समय दिमाख में आया मगरे मैंने कहा, नहीं बोलता हूँ, कल भाचन में बोलूँगा, यात्रा का लक्ष है, कि ये जो फोन कॉल है, चाहिए आर्मी के हो, चाहिए एस सी आर पी एफ के हो, चाहिए कश्मीर के लोगों के हो, ये फोन कॉल बंद हो जाए, कि ये फोन कॉल किसी बच्चे को, किसी माँ को, किसी बेटे को ना लेना पड़े, मेरा लक्ष, ये जो फोन कॉल है, इनको बंद करने का है, अब अब देखिए, बीजे पी आर एस सेस के लोग आक्रमन किस चीज़ पर कर रहे हैं, मुझे गाली देते हैं, मैं उनका धन्यवाद करता हूँ, क्योंकि मैं, जो मैंने आपको शुनियता की बात की, शिव की बात की, उसको मैं समझता हूँ, और मैं दिल से उनका धन्यवाद करता हूँ, कि जितना भी वो मेरे उपर प्रेशर डालें, जितनी भी गाली लगाएं, जो भी वो करें, उससे मैं सिर्फ सीखता हूँ, तो मैं एक प्रकार से उनका धन्यवाद करता हूँ मगर जो मैंने आपको बात बोली पहले चाहे वो कश्मीरियत है चाहे वो वैशनो जन्तो है चाहे वो शंकर देव जी है बसवा है नरायन गुरू है तिरुवलवर है जो तमिल नाडू के बड़े पोयट है फूले जी है और जो कश्मीरियत है ये इस विचारधारा पर आकरमन कर रहे है और ये जो विचारधाराएं है ये इस देश की नीव है इस देश की फाउंडेशन है और आपने जो किया जो यात्रियों ने किया हम सब ने किया इस विचारधारा की रक्षा के लिए किया है मैंने ये काम अपने लिए नहीं किया मैं ऐसा काम अपने लिए कभी करी नहीं सकता हूँ मैंने ये काम मैंने ये काम हमारे कांग्रेसी मित्रों को ये अच्छा ना लगे मगर मैंने ये काम कांग्रिस पार्टी के लिए भी नहीं किया है मैंने ये काम और हम सब ने ये काम हिंदुस्तान की जनता के लिए किया है और हमारी कोशिश है हमारी कोशिश है कि जो विचारधारा जो विचारधारा इस देश की नीव को तोड़ने की कोशिश कर रही है जो विचारधारा इस देश की नीव को तोड़ने की कोशिश कर रही है उसके खिलाफ हम खड़े हो मिल कर खड़े हो नफरत से नहीं क्योंकि वो हमारा तरीका नहीं है मोहबत से कड़े हो मैं जानता हूँ कि अगर हम मोहबत से कड़े होंगे प्यार से बात रखेंगे तो हमें सफलता मिलेगी और उनकी जो विचारदारा है उनको हम सिरफ उसको हम सिरफ हराएंगे नहीं मगर उस विचारदारा को हम उनके दिलों से निकाल देंगे तो आपने देश की जनता ने हमारा समर्थन किया हमारी कोशिश है कि हमें BJP ने एक जीने का तरीका राजनेतिक तरीका दिखाया है हमारी कोशिश है कि हम एक और तरीका जो हिंदुस्तान का तरीका है महबत का तरीका है वो हम देश को दिखाएं हम देश को याद दिलाएं कि हिंदुस्तान महबत का देश है इज़त का देश है भाईचारे का देश तो हमने जो कहा था चोटा सा कदम लिया है बड़ा कदम नहीं है नफरत के बाजार में मुखत की दुकान कुलने की कोशिश की धन्यवाद जेहन हम रावल गांदी जी को उनके सारे नेशनल ये जो परद्यात्री थे और यहां पर आज के मौके पर जो हमारे मेमान दूसरी पार्टियों से आए थे उनके लीडरान आए थे सीड़ाब्लेसी के मेंबरान थे मेंबर पार्लिमेंट चीफ मिनिस्टर पी सी सी प्रेजिन्ट्स और जो भी यहां आज मौझू थे उन सब को शुक्रिया करते हैं और अभी फंक्शन को समापन करते हैं पर है करें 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 कि अधिनायत जेयरे भारत भौज्य विठाटा पंजाब सिंध गुजरात भराता नाविर उत्तर बंगा प्रिंदरि माचल यमुनागंदा उचल जलति तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशिशमागे गाहे तव जय गाथा जनगन मंगन दायक जय हे भारत भाक्य विठाटा जय हे जय हे जय हे जय हे झुभ आप्योन झाप्योन प्रिंदरि मुप आशिए झाल